दोस्तों, बहुत सा फ्रेंड का ये रिक्वेस्ट है कि Eot Crane के बारे में इंटरव्यू में क्या-क्या क्वेश्चन पूछता है, इसका एक अलग से वीडियो बना दीजिए। जब इंटरव्यू देने जाएंगे तो आपका वीडियो देख लेंगे और इसका क्वेश्चन और आंसर सुन लेंगे तो इंटरव्यू देने में कुछ भी दिक्कत नहीं है। आज दोस्तों मैं आप लोगों को एक टन से लेके हंड्रेड टन के बारे में बताऊंगा कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है और किस तरह से आपको जवाब देना है और एक बार में आपको किस तरह से इंटरव्यू देने के बाद सिलेक्शन होना है। इसमें जो पहला क्वेश्चन है आ जाता है, ईओटी का फुल फॉर्म क्या है? Electric overhead travelling crane. S W L इसका फुल फॉर्म क्या है? सेव वर्किंग लोड, या आप ये बोल सकते हैं standard working load. S L L safe load limit. D S L ज़्यादातर ये टाइप का देखिएगा, जो जो क्वेश्चन पूछता है आपको सिर्फ एक दो मिनट का अगर अच्छा से एक्सपीरियंस बना लीजिएगा तो फुल फॉर्म का जवाब देने में कुछ भी दिक्कत नहीं है। डाउन सॉफ्ट लीड्स, और देखिएगा इसके ऊपर छोटा सा एक वीडियो भी हमने अपलोड किए हैं। इसके बाद आ जाता है कि जो आपका कंट्रोलिंग का ट्रांसफार्मर रहता है ये कितना रहता है ना, दो गो ट्रांसफार्मर रहता है, एक रहता है आपका लाइटिंग के लिए और दूसरा रहता है कंट्रोलिंग के लिए। तो लाइट का जो ट्रांसफार्मर है ये कितना केवीए का रहता है, लाइटिंग का जो आपका ट्रांसफार्मर रहता है तो एक टन से लेकर पाँच टन का क्रेन में ज़्यादातर आपको नहीं मिलेगा। इसके बाद जो पाँच टन से लेकर दस टन है, अगर आपका केबिन मतलब एक क्रेन ऑपरेटर क्रेन को चलाने के लिए है तो लाइटिंग का ट्रांसफार्मर आपको देखने के लिए मिलेगा। और दस टन से लेके सौ टन इसमें तो एकदम कन्फर्म है कि मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन एक आपको अच्छा से एक्सपीरियंस बना के रखना है कि जो आपका दस टन से लेकर हंड्रेड टन का क्रेन है, हर क्रेन में अलग-अलग ट्रांसफार्मर लगता है, एक जैसा कभी भी नहीं लगता है। जैसे एक एग्जाम्पल के लिए हम बोल रहे हैं कि एक पचास टन का क्रेन है, इसमें जो आपका लाइटिंग के लिए ट्रांसफार्मर रहेगा वो ज़्यादातर देखिएगा टू के वी ए का रहता है, और जो आपका कंट्रोलिंग के लिए रहेगा वो कितना रहेगा ज़्यादातर आपको टू पॉइंट फाइव के वी ए का देखने के लिए मिलेगा। अगर इसके साथ साठ टन, सत्तर टन, अस्सी टन मैच करिएगा तो ज़्यादातर आपका टू पॉइंट जीरो के वी ए का मिलेगा या आपका टू पॉइंट फाइव के वी ए का मिलेगा। तो इसी जगह से दोस्तों क्वेश्चन स्टार्ट होता है।
और जिस तरह से मैं बोल रहा हूँ, अगर आप किसी कंपनी या इंडस्ट्रियल में इंटरव्यू दिए हैं तो मेरा क्वेश्चन के साथ साथ एकदम सेम टू सेम आपका मैच हो जाएगा। इसके बाद आ जाता है कि जो आपका कंट्रोलिंग के लिए ट्रांसफार्मर लगा हुआ है या लाइटिंग के लिए जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, तो इसका जो प्राइमरी साइड है इसका कितना एम्पियर लेता है और इसका कैलकुलेशन किस तरह से करना है, और जो आपका सेकेंडरी साइड है इसमें कितना एम्पियर लेता है और इसका कैलकुलेशन किस तरह से करना है। आप ट्रांसफार्मर का एम्पियर कैलकुलेशन किस तरह से किया जाता है, इसके बाद technician tapan लिख दीजिएगा तो आपके पास वीडियो आ जाएगा। इसके लिए अलग से कोई वीडियो बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा टाइम निकाल के आपको देखना पड़ेगा। इसके बाद आ जाता है कि जो आप क्रेन में काम कर रहे थे इसमें जो आपका पावर का कॉन्टेक्टर लगा हुआ था वो कौन सा कंपनी का था, अगर सीमेंस का था या दूसरा एल एन टी कंपनी का था, तो जो कॉन्टेक्टर लगा हुआ था उसका टाइप क्या है। तो ज़्यादातर देखिएगा जो आपका 10 टन से लेकर 100 टन का क्रेन है, हर क्रेन में अलग-अलग आपको देखने के लिए मिलेगा। एक एग्जाम्पल के लिए जो आपका 10 टन का या 15 टन का क्रेन है, अगर सीमेंस का कॉन्टेक्टर लगा हुआ है तो देखिएगा जो आपका रिवर्स फॉरवर्ड का कॉन्टेक्टर रहता है वो रहता है three T F fifty one या फिफ्टी का, और जो रेजिस्टेंस का कॉन्टेक्टर रहता है वो रहता है three T F forty seven का। तो इस तरह से बारीकी से छोटा-छोटा एक्सपीरियंस आपको बना के रखना है, तभी आपको इंटरव्यू देने में कुछ दिक्कत नहीं होगा। और अगर शॉर्ट ऑन क्रेन में आप जाके मेन होस्ट का पैनल में चेक कीजिएगा तो आपको three T F fifty six का कॉन्ट्रैक्टर देखने के लिए मिलेगा और रेजिस्टेंस में three T F fifty six या फिफ्टी फाइव का कॉन्ट्रैक्टर देखने के लिए मिलेगा। इसके बाद आ जाता है स्लिप रिंग मोटर। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछेगा कि आप जो कंपनी में काम कर रहे थे तो वहाँ पे कितना टन का क्रेन था, तो आपने तो कुछ एक बताइएगा, चाहे 10 टन का क्रेन था या 20 टन का था या 50 टन का था या 100 टन का था। तो इसका जो मेन हॉस्ट था, मेन हॉस्ट में कितना किलोवाट का मोटर था, एक्सुलरी हॉस्ट में, लॉन्ग ट्रेवल में, क्रॉस ट्रेवल में। तो जब तक आप एक बार प्रैक्टिकल में मिला के देखिएगा नहीं तब तक आपको पता चलेगा नहीं। और ये जो जो चीज़ मैं बता रहा हूँ यही सेम टू सेम क्वेश्चन आपसे पूछेगा।
तो जो कंपनी में आप काम कर रहे हैं वो कौन सा कंपनी का क्रेन है, चाहे इलाइट का है या डब्ल्यू एम आई का है या गार्लिक का है या मुकुंद का है या साइको का है या एवन का है, अलग-अलग कंपनी का क्रेन आता है। तो उसमें से आपको देख लेना है किसमें कितना किलोवाट का मोटर लगा हुआ है, एल टी में कितना है, सी टी में कितना है, मेन हॉस्ट में, एक्जुलरी हॉस्ट में और माइक्रो हॉस्ट में। एक बार देख लीजिएगा, आपका जो एक्सपीरियंस है ऐसा बन जाएगा, लाइफ टाइम आपका साथ रहेगा। इसके बाद आ जाता है दोस्तों कि ये जो स्लिप रिंग मोटर है इसमें जो आपका स्टेटर का कनेक्शन होता है वो कौन सा कनेक्शन रहता है ना, डेल्टा कनेक्शन रहता है और रोटर में स्टार कनेक्शन रहता है। स्लिप रिंग मोटर हम लोग Eot Crane में क्यों लगाते हैं और ये किस तरह से काम करता है, इससे पहले भी जो मैं वीडियो बनाया था आप लोगों को बताया था, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियो अपलोड करके रखे हैं, टाइम निकाल के देख लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आ जाता है रेजिस्टेंस बॉक्स के बारे में। तो जब आप प्रैक्टिकल में इंटरव्यू देने गए हैं, क्योंकि मैं देखिएगा जो जो पॉइंट बताता हूँ अपना ही जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो शेयर करता हूँ, तो आपको क्या बोलेगा कि ये जो रेजिस्टेंस बॉक्स है इसका एक डायग्राम बनाइए और डायग्राम बना के D E F D one E one F one से लेके D five E five F five इसका जो कनेक्शन होता है वो बना के दिखाइए। और इसके साथ ये जो स्लिप रिंग मोटर का कनेक्शन होता है इसका भी बना के दिखाइए। अगर आप अच्छा से बना लेते हैं तब तो कुछ भी दिक्कत नहीं है, अगर आपको बनाना बिल्कुल भी नहीं आता है तो उसके लिए मेरा youtube channel में बहुत सारा आपको वीडियो मिल जाएगा, देख देख के आप भी खुद बना सकते हैं। और ये जो आपका रेजिस्टेंस बॉक्स है, रेजिस्टेंस बॉक्स को हम लोग मल्टीमीटर से, मेगर से और सीरीज लैम्प से किस तरह से चेक करते हैं, और एक जो आपका ये स्लिप रिंग मोटर है, ये स्लिप रिंग मोटर को किस तरह से चेक करते हैं। इस जगह में मैं इतना जोर दे के क्यों बोल रहा हूँ, ये रेजिस्टेंस बॉक्स और स्लिप रिंग मोटर के ऊपर बहुत क्वेश्चन पूछता है, जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। इसके बाद ये जो रेजिस्टेंस बॉक्स है, रेजिस्टेंस बॉक्स का वैल्यू हम लोग किस तरह से चेक करते हैं, इसका चेक करने का तरीका क्या है और स्लिप रिंग मोटर को चेक करने का तरीका क्या है और किस तरह से आप चेक करते हैं और किस तरह से आप चेक कीजिएगा। तो देखिएगा जो मैं बोल रहा हूँ, जो आप प्रैक्टिकल में करते हैं वही सेम टू सेम इंटरव्यू में बताना है, तभी क्या होगा, पता चल जाएगा कि आप ऑलरेडी प्रैक्टिकल में काम किए हैं। इसके बाद जो आपका मास्टर कंट्रोलर रहता है तो मास्टर कंट्रोलर को एक बार करके खोल के आपको देखना है। किस लिए देखना है? अगर आपने डब्ल्यू एम आई या गार्लिक या मुकुंद या इलाइट या साइको किसी भी कंपनी का क्रेन में काम किए हैं और इंटरव्यू में जो कंपनी का क्रेन का नाम आपने बताए हैं तो उसका जो मास्टर कंट्रोलर रहता है उसके अंदर में कितना किट रहता है। तो जब तक आप ये four by six, three by four, four by nine, five by nine एक बार खोल के नहीं देखिएगा तब तक आपको पता नहीं चलेगा। मास्टर कंट्रोलर को खोल के आपको एक बार किट गिन के रखना है कि एक साइड में हमारा कितना किट है। तो एक साइड में आपका नौ गो किट है और जो आपका मास्टर कंट्रोलर है वो आपका फाइव स्टेप का है, एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, जैसे हम लोग गाड़ी में गियर लगाते हैं वही सेम टू सेम। तो अगर एक साइड में नौ गो किट है तो दूसरा साइड में और नौ गो रहेगा, <clears throat> तो हो जाएगा आपका नौ दुगुने अठारह किट। और यही सेम टू सेम आपको किस में मिलेगा, डब्ल्यू एम आई क्रेन में देखने के लिए मिलेगा, जिसको हम लोग कोनी क्रेन बोलते हैं। और इसके बाद आ जाता है सेफ्टी का बात कि जो आपका Eot Crane है तो इसमें कौन-कौन सा लिमिट स्विच रहता है और लिमिट स्विच का नाम क्या है और लिमिट स्विच का काम क्या है। और ज़्यादातर ये किस लिए पूछा जाता है कि जो आप Eot Crane में काम करिएगा तो इसका सेफ्टी के बारे में आपको मालूम है या नहीं है। एक अगर रोटरी लिमिट फेल हो जाएगा तो ग्रेविटी लिमिट किस तरह से काम करेगा। जो आपका क्रॉस ट्रेवल रहता है उसमें अगर लिमिट लगा हुआ नहीं रहेगा तो उसके लिए जो आपका स्टॉपर दिया है ये आपका बार-बार टूट जाएगा। अगर एलटी में, जिसको हम लोग लॉन्ग ट्रेवल बोलते हैं, इसमें अगर लिमिट नहीं लगाते हैं तो क्रेन क्या होगा, स्टॉपर तोड़ के नीचे गिर जाएगा। कुछ कुछ कंपनी में जब देखिएगा नया नया क्रेन चढ़ता है तो साइड में क्या होता है, सेट का सपोर्ट बना हुआ नहीं रहता है। और अगर आप लिमिट नहीं लगाते हैं, कोई कारण से अगर आपका एलटी डायरेक्ट हो जाता है, किस लिए कि जो आपका पावर कॉन्ट्रैक्टर है वो कभी-कभी चिपक जाता है, तो इतना जोर से जाके धक्का मारेगा, कोई कारण से बम्पर या स्टॉपर टूट गया तो क्रेन आपका नीचे चला जाएगा। इसीलिए लिमिट के बारे में जरूर आपसे पूछता ही पूछता है कि क्रेन में कौन-कौन सा लिमिट स्विच रहता है, वो काम किस तरह से करता है। इसके बाद जो आपका Eot Crane में पैनल रहता है तो कौन कौन सा पैनल रहता है, तो ज़्यादातर main hoist, auxiliary hoist, long travel, cross travel, protective panel, ये तो आपने बताया। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछेगा कि एक जो आपका स्लिप रिंग मोटर है तो स्लिप रिंग मोटर में कौन सा स्टार्टर लगता है, तो आपको बताना है रोटर रेजिस्टेंस कंट्रोल स्टार्टर। तो जितना सारा क्वेश्चन के बारे में मैं बता रहा हूँ, अगर वीडियो को अच्छा से देखिएगा और अच्छा से फॉलो कीजिएगा तब आपको इंटरव्यू में जवाब देने में कुछ भी दिक्कत नहीं है। और अगर आपने वीडियो को छोड़ छोड़ के देखे हैं और हमसे आके व्हाट्सएप में पूछते हैं कि मैं जा रहा हूँ टाटा में इंटरव्यू देने के लिए या जेएसडब्ल्यू में इंटरव्यू देने के लिए, इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रैवलिंग क्रेन से क्या क्या क्वेश्चन पूछेगा आप बता दीजिए। हमसे पूछने से पहले एक बार करके ज़रूर यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा, तब क्या होगा, अगर हमने वीडियो बनाए हैं तो आपके पास ज़रूर आ जाएगा। लेकिन जो आपका क्वेश्चन रहेगा वो क्वेश्चन पहले आपको टाइप करना है, उसके बाद technician tapan लिखना है, तभी क्या होगा, मेरा ही वीडियो आपके पास आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो जो बेसिक नॉलेज होता है इसके बारे में आपको अच्छा से नॉलेज बना के रखना है। ज़्यादातर देखिएगा क्या होता है, बेसिक नॉलेज के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे जितना सारा मैं क्वेश्चन आप लोगों को बताया हूँ, ये सारा क्वेश्चन आ जाता है बेसिक नॉलेज में। अभी जैसे अपने 10 टन का क्रेन में काम किए और 10 टन के बाद 20 टन में क्रेन में काम किए या 30 टन में 30 टन का क्रेन में काम किए, लेकिन आपने कभी ऐसा गौर नहीं किए कि जो आपका मेन हॉस्ट, एक्सिलरी हॉस्ट या लॉन्ग ट्रेवल या क्रॉस ट्रेवल, इसमें कितना एम एम स्क्वायर का केबल लगा हुआ है। और ये अगर आप प्रैक्टिकल में नहीं देखते हैं तो आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा। जब आप इंटरव्यू दीजिएगा तो देखिएगा आपसे यही क्वेश्चन पूछता है कि मेन हॉस्ट का जो मोटर था स्लिप रिंग, तो उसमें कितना एम एम स्क्वायर का केबल लगा हुआ था। वही सेम टू सेम आ जाता है आपका सिटी के बारे में। सिटी का फुल फॉर्म होता है क्रॉस ट्रेवल। और इसके बाद जो हमने आपको लिमिट स्विच के बारे में बताया कि ये जो आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच है, इसका इंटरलॉकिंग किस तरह से दिया हुआ रहता है, तो देखिएगा इससे पहले भी हमने वीडियो बना के समझाया है कि जो ग्रेविटी लिमिट स्विच है इसका इंटरलॉकिंग प्रोटेक्टिव पैनल के साथ दिया हुआ रहता है। और अगर आपने डब्ल्यू एम आई के क्रेन में काम किए हैं तो इसमें जो आपका मेन हॉस्ट का पैनल है इसमें जो हॉर्स साइड होता है जिसको हम लोग हाबिस बोलते हैं, इसमें जो आपका पावर कॉन्ट्रैक्टर रहता है इसके साथ इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। कौन कौन सा कंपनी के क्रेन में काम किए हैं और उसका इंटरलॉक किस तरह से दिया हुआ रहता है, अगर आप देख के नहीं रखते हैं और अंदाज में कुछ भी गोली दे देते हैं, मतलब गोली मार देते हैं। ज़्यादातर स्टील प्लांट में क्या होता है, आपका 100 में से मतलब 100% में से 99% तो नेगेटिव सोच वाला आपको मिलेगा। तो इंटरव्यू में क्या होता है, सोचता है कि कुछ भी अंदाज में बोल देंगे वो जाके हमारा ठीक लग जाएगा। अंदाज में गोली मारिएगा वो लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं कि 100% लग जाएगा। और जो आपका 20 नंबर का क्वेश्चन रहता है ये रहता है डीसी ब्रेक के ऊपर। जो डीसी ब्रेक लगा हुआ रहता है इसमें कितना रेजिस्टेंस लगा हुआ रहता है और रेजिस्टेंस कितना वाट का होता है, और अगर इसका रेजिस्टेंस वैल्यू चेक करेंगे तो कितना ओम्स आएगा। जितना सारा क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताया हूं, अगर अच्छा से सुन रहे हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आ जाता है ग्रैब बकेट पैनल, जो अभी के डेट में नया अपडेट आया है। ये दो तरीका से आपका कंट्रोल होता है, थ्री फेज से भी कंट्रोल होता है, एक मोटर रहता है थ्री फेज सप्लाई देगा मोटर को घुमाने के लिए, उसी से ही जो आपका ग्रैब बकेट रहता है वो आपका ओपन और क्लोज का काम करता है। और कोई कोई जगह में इसके साथ आपको क्या मिलेगा, 24 वोल्ट सप्लाई देखने के लिए मिलेगा। वो सप्लाई रहता है एसी, 24 वोल्ट एसी। इसीलिए क्वेश्चन में ये पूछता है कि जो ग्रैब बकेट है इसमें कितना वोल्ट का कंट्रोलिंग रहता है ना, 24 वोल्ट एसी का कंट्रोलिंग रहता है। और जो मोटर रहता है इसमें हम लोग कितना फेज देते हैं ना, थ्री फेज देते हैं। तो कोई कोई क्रेन में आपको 24 वोल्ट एसी वाला कंट्रोलिंग देखने के लिए मिलेगा, ग्रैब बकेट में किसी किसी में नहीं मिलेगा। किसी किसी में देखिएगा सिर्फ थ्री फेज सप्लाई से ही मोटर आपका घूम रहा है, उसी से ही ओपन क्लोज हो रहा है। इसके बाद आ जाता है आपका मैग्नेट पैनल। तो मैग्नेट पैनल के बारे में जब आपसे पूछेगा तो मैग्नेट पैनल में जो आपका ट्रांसफार्मर रहता है, जैसे हमने शुरू में बताया प्राइमरी साइड का करंट का कैलकुलेशन किस तरह से होता है और सेकेंडरी साइड का करंट किस तरह से होता है। और एक जो आपका स्लिप रिंग मोटर है इसका हम लोग एम्पियर या करंट कैलकुलेशन किस तरह से करते हैं, और कैलकुलेशन करने के बाद जो आपका थर्मल ओवरलोड रिले लगा हुआ रहता है या आपका डीएम्पियर लगा हुआ रहता है, तो इसको हम लोग किस तरह से सेट करते हैं। और लास्ट में आ जाता है बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, इसके बारे में देखिएगा ज़्यादातर आपसे पूछता ही पूछता है। तो ये क्रेन से भी रिलेटेड है और छोटा-छोटा एकदम पूरा कंप्लीट जो इंटरव्यू होता है उसके बारे में भी है। Doll starter, R doll starter, star delta, और इसके साथ जो आपका main hoist, auxiliary hoist, long travel, cross travel, protective panel, magnet panel और ग्रैब बकेट पैनल, इसका एक डायग्राम बनाइए और डायग्राम बना के समझाइए कि किस तरह से इसका कंट्रोलिंग वायरिंग होता है और किस तरह से आपका पावर वायरिंग होता है। और इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना के रखे हैं, आप एक बार जैसे ही सर्च करिएगा main hoist panel technician Tapan, तुरंत आपके पास वीडियो आ जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।